एक फकीर नदी की किनारे बैटा था, किसी ने पूछा, बाबा क्या कर रहे हो, फकीर ने जवाब दिया, इंतजार, इंतजार कर रहा हूँ के कब पूरी नदी भैजा है, तो मैं ऐसे पार करूँ, उस आदमी ने हैरान होकर कहा, बाबा ऐसा तो कभी नहीं होगा, एक धारा के पीछे दूसरी धारा, और दूसरी धारा के पीछे तीसरी धारा, नदी का पानी एक साथ कब पहा है, फकीर ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया, यहीं बात दो, मैं तुम लोगों को समझाना चाता हूँ, कि जिस तरह, नदी का सारा पानी एक साथ नहीं भैसकता, उसी इस जीवन के भी सभी कार्य यूही चलते रहेंगे, इन सब के बीच रहकर, जो चाहते हो वो करो, अपने सपने पूरे करो, समस्या, जिम्मेदारिया, अभाब, यह सब जिन्दगी का हिस्सा है, अपना कदम बढ़ाओ, बस शुरुवात करो, क्योंकि सही समय आता नहीं, उ उसे लाया जाता है, याद रखना, जब यह पता चलता है कि जिन्दगी को कैसे जीना है, तब जिन्दगी अपने आखरी पड़ाव पे होती है, इसलिए वक्त रहते संभल जाओ, समझ जाओ, जाग जाओ, और अपने सपनों को पूरा करो,